हेलो स्टूडेंट्स, हम लोग कवर कर रहे हैं Price Elasticity of Demand. आज हम उसके फैक्टर्स पढ़ेंगे। हमने पढ़ा कि Price Elasticity of Demand क्या है, इज हाई और लो, या तो वो हाई होगी या फिर वो लो होगी। मतलब जो डिमांड है उसकी हाई होगी या लो होगी, उसके अलग-अलग फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से ऐसा होता है। तो आज हम वो फैक्टर्स ही पढ़ने वाले हैं। जैसे कि फर्स्ट फैक्टर है हमारा नेचर ऑफ कमोडिटी। आप सिर्फ इसको समझो कि कुछ गुड्स होते हैं जो कि बहुत ज़्यादा नेसेसिटी वाले होते हैं ना, नेसेसरी होते हैं, जो हमें चाहिए ही चाहिए। कुछ होते हैं कंफर्ट लेवल के हिसाब से कि भाई हमें इस चीज़ का कंफर्ट है तो हम रहें, और कुछ होते हैं लग्जरी गुड्स, है ना, जो हमें एक अपने लग्जरी के दिखावा करने के लिए या उस चीज़ के लिए खरीदे जाते हैं। तो जो नेसेसिटी गुड्स हैं, जैसे इसके अंदर क्या हुआ, सॉल्ट, भाई नमक तो आप खाओगे खाओगे ना खाने में, या आपका मेडिसिन हो गया, या केरोसिन ऑयल हो गया, टेक्स्ट बुक्स हो गया, वेजिटेबल्स हो गया, तो ये आपके नेसेसिटी गुड है। अगर इसकी प्राइस हाई भी हो जाती है तो भी इस जो है ये लेस इलास्टिक है। क्यों? क्योंकि भाई देखो इंसान मेडिसिन तो लेगा ही लेगा, है ना, और जो हमारी कंफर्ट वाली चीज़ें हैं वो मतलब हम उसे भी लेंगे कि भाई अगर हम पैसा कमा रहे हैं तो हमें सोफ़ा चाहिए आरामदायक, तो हम उसको अफोर्ड कर सकते हैं तो हम ले लेंगे। और जो लग्जरी गुड्स होते हैं वो मोर इलास्टिक होते हैं, क्योंकि वो कब लेता है इंसान, जब उसे उसके पास एक्सेस में पैसा हो, मतलब जो रिचर क्लास है वो ही उस चीज़ को लेगा, है ना। अब मान लो कार है, कार ठीक है एक लग्जरी आइटम है, ज़रूरी नहीं है कि बेचारा हर कोई रोज़ की रोटी कमाने वाला उस चीज़ को ले ले, है ना, ये चीज़ है। सेकंड है अवेलेबिलिटी ऑफ सब्सटीट्यूट्स। कुछ गुड्स ऐसे होते हैं जिनका सब्सटीट्यूट मार्केट में अवेलेबल होता है, जैसे टी और कॉफ़ी हो गया, या पेप्सी या कोक हो गया। मान लो कॉफ़ी टी के किसी ने पैसे बढ़ाए तो पर्सन दूसरे जो बंदे हैं वो तो कॉफ़ी लेना शुरू कर देंगे, या पेप्सी के बढ़ाए तो कोक लेना शुरू कर देगा, उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा क्योंकि बहुत ज़्यादा क्लोज हैं ये लोग, तो इसे क्या कहते हैं, सब्सटीट्यूट गुड्स इन्हें बोला जाता है। ठीक, अब आता है हमारा इनकम लेवल। इनकम लेवल के अंदर क्या होता है कि भाई अब या तो पर्सन की इनकम हाई है और या फिर लो है, तो हायर इनकम लेवल ग्रुप है लेस इलास्टिक ऑफ डिमांड, है ना, as compare to poor people, जो लो इनकम वाले लोग हैं उनके उससे, ठीक है, क्योंकि जो जिसके पास ज़्यादा इनकम है वो तो कुछ भी खरीद सकता है ना, उसको कोई सोचना थोड़ा ना पड़ेगा। अब है हमारा level of price. Level of price क्या होता है, या own price of a good. इसके अंदर आपका क्या है कि higher own price of a good और कॉस्टली गुड्स लाइक कार या gold have highly elastic demand as their demand is very sensitive to change in their prices. अब अगर जो कार है या गोल्ड है, आप इसकी प्राइस आप हाई भी कर दोगे तो वो बहुत ज़्यादा कंज्यूम वैसे गुड्स नहीं है कि जिनके बिना गुजारा ही नहीं चलेगा हमारा, है ना। तो ये क्या हो गया, लेवल ऑफ प्राइस हो गया। बल्कि जो demand for inexpensive goods like thread और निडल, ये तो इनइलास्टिक है क्योंकि ये तो आपको मतलब अफोर्ड कर ही लोगे और ये चाहिए ही होगा।
पोस्टपोन ऑफ कंजम्पशन, कुछ चीज़ें का कंजम्पशन ऐसा है कि आप जिन्हें पोस्टपोन कर सकते हो और कुछ चीज़ों का आप नहीं कर सकते हो। जैसे सपोज करो मिल्क है, वो तो चाहिए ही चाहिए होगा ना बच्चे को, है ना, तो वो क्या है आपको चाहिए ही। बट अगर आप ये कहो कि नहीं आइसक्रीम, तो आइसक्रीम की तो ऐसी कोई वो नहीं है, आप चाहो तो उसे बाद में भी खा सकते हो, है ना। या ड्रग्स हो गया, तो ये चीज़ें तो एक अलग लेवल पर चली गई। तो ये क्या हो गया, postpone of consumption. Number of uses, if the commodity under consideration has many alternative uses its demand will be highly elastic. अगर आप उस गुड्स को मतलब आपको कंज्यूम करना ही करना है तो फिर जैसे इलेक्ट्रिसिटी, भाई इलेक्ट्रिसिटी तो आपके लिए एकदम नेसेसिटी भी है ना, तो वो क्या है आपका आ, मतलब उसका तो कोई अल्टरनेटिव भी नहीं है एक तरह से देखा जाए तो। तो ये तो भाई आपको यूज़ करना ही करना है और ज़्यादा यूज़ होता है। शेयर इन टोटल एक्सपेंडिचर, अब ये शेयर इन टोटल एक्सपेंडिचर का मतलब क्या है कि भाई आपका जो आ, सामान है, मतलब कोई भी जो भी डिमांड है फॉर गुड्स लाइक सॉल्ट या निडल, आप ऐसा नहीं है, मैंने पहले भी एक दिन कहा था कि ऐसा नहीं है अगर नमक के दाम एकदम गिर जाएं तो आप दो किलो खाना शुरू कर दोगे आज से, नहीं, ऐसा नहीं होगा, है ना। तो ये चीज़ें क्या है, ये उसके ऊपर है कि भाई हमारा जितना एक्सपेंडिचर, जितना खर्चा है हम उतना ही उसको यूज़ करेंगे, है ना। और एक है हमारा टाइम पीरियड। टाइम पीरियड का मतलब क्या है कि जो लॉन्ग टर्म के लिए हम सामान रख सकते हैं और कुछ शॉर्ट टर्म के लिए, जैसे मान लो मिल्क हो गया, अब वो तो खराब हो जाएगा ना, तो आप उसे शॉर्ट टर्म में ही कंज्यूम करोगे। और लॉन्ग टर्म में क्या हो गया, जैसे मिल्क पाउडर हो गया मान लो, तो वो क्या है आप लॉन्ग टर्म के लिए उसे कंज्यूम कर सकते हो। अब मिल्क पाउडर अगर आप वन मंथ के लिए रख सकते हो तो मिल्क थोड़ा ना एक महीने के लिए रख लोगे, वो तो वन या टू डे में आपका खराब हो जाएगा, है ना। ये चीज़ क्या हो गई, टाइम पीरियड। अब आती है हमारी हैबिट। हैबिट्स का मतलब क्या है कि हम किस चीज़ के लिए हैबिचुअल हो चुके हैं। कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि भाई हमें तो वो चाहिए ही चाहिए, जैसे कि मान लो अगर कुछ लोगों को चाय पीने की बहुत ज़्यादा आदत है या कॉफ़ी पीने की या अल्कोहलिक हैं कुछ लोग, तो ये आपकी हैबिट है कि भाई अगर आपको हैबिट है तो आपको पीना ही पीना है। अगर जैसे देखते नहीं है अगर किसी को अल्कोहल की आदत है तो चाहे उसका पैसा हो ना हो, चाहे वो लड़े झगड़े कुछ करे, वो उस चीज़ को कंज्यूम करेगा ही करेगा। तो ये क्या हो गया, हैबिट की बात हो गई, ठीक। तो ये था हमारा, ये टोटल हमारे फैक्टर्स थे जो किस चीज़ के, factors affecting price elasticity of demand. Clear? तो आप इनको देखिए और इनको नोट डाउन करिए सो that आप इस चैप्टर में इस वाले में से मतलब जो ये फैक्टर्स मैंने आपको बताया इसके अंदर वन या टू मार्क के क्वेश्चंस बन जाते हैं, तो ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे जैसे मैंने आपको बताया है उस उसको भी आप नोट करना जो एग्जाम्पल्स, क्योंकि एग्जाम्पल्स से आपको ज़्यादा जल्दी याद रहेगा, मतलब एकदम से याद आ जाएगा वो चीज़, ठीक है। तो आप वो जो मैंने आपको एग्जाम्पल्स बताए वो ज़रूर आप नोट कर लीजिएगा अपनी कॉपी में जब आप नोट्स बनाएंगे तो, ठीक है। इस वीडियो को हम यही एंड करते हैं। Thank you so much.